बहुत समय पहले की बात है, एक गाव में एक ननही परी रहती थी जिसका नाम वर्षा था। वर्षा बहुत ही प्यारी और शरार्ती परी थी, जो हमेशा खुश रहना चाहती थी और दुनिया के सभी लोगों को भी खुशी देना चाहती थी। एक दिन की बात है, जब वर्षा बरी ने देखा कि जंगल में एक बहुत ही सुन्दर राजकुमारी खेल रही थी। वह राजकुमारी अपनी खेल के साथ साथ खुशियों में पूरी तरह डूबी हुई थी, लेकिन कुछ बुरी परियों की कहानी सुनकर वर्षा बरी ने देखा कि वह प्यारी सी राजकुमारी की आखों में दोहक की भावनाएं भी छिपी हुई थी। यह को देखकर वर्षा परी ने राजकुमारी से यह सच जानने की कोशिश की वह क्योदुखी है। राजकुमारी ने वर्षा परी के हुई मित्रता और उसके साथ खेलना बहुत पसंद करने लगी, इससे वह बहुत खुश रहने लगी। उसमें सीखा की खिलोना या अन्य सुख सुविधा की चीजों से खुशी नहीं मिलती, वहीं दोस्ती से असली खुशी मिलती है।